हाय एवरीवन, आज हम आपसे बात करेंगे pm Yasasvi scholarship 2023 renewal या फिर फ्रेश एप्लीकेशन फॉर्म भरने में आ रही प्रॉब्लम से संबंधित। तो कुछ प्रॉब्लम कॉमन है जैसे कि डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं ले रहा है, और कुछ प्रॉब्लम है जो कुछ कुछ बच्चे का है। तो आइए दोनों ही प्रॉब्लम को समझते हैं और क्या इसका सोल्यूशन है जानते हैं। तो आप सब वीडियो में बने रहिएगा। तो आइए सबसे पहले हम आपको रिकॉल करा देते हैं कि फॉर्म भरने का लास्ट डेट कब है। तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं ओपन टिल 31/12/2023, यानी 31 दिसंबर तक आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपका फॉर्म इंस्टीट्यूट लेवल पर डिफेक्ट होता है तो उस स्थिति में जो है आपको 15 जनवरी तक जो है आपको टाइम मिलता है। जिनका भी फॉर्म डिफेक्ट होता है उनको फिर से फॉर्म भरने का। अगर आपका फॉर्म डिफेक्ट होता है तभी जो है आप लोग जो है फिर से भरिएगा, नहीं तो कुछ बच्चे क्या करते हैं फॉर्म फाइनल सबमिट करने के बाद जो है खुद से विथड्रॉ कर लेते हैं, तो उस स्थिति में आप फंस जाएंगे, आपको जो है फिर से फॉर्म नहीं भरने को मिलेगा, क्योंकि कुछ बच्चे जो है ऐसे भी किए हैं। तो अगर आपका किसी भी जो है स्थिति में या तो इंस्टीट्यूट या फिर SNO, वैसे ज़्यादातर जो है फॉर्म जो है इंस्टीट्यूट लेवल वाले को ही फिर से जो है भरने को मौका मिलेगा। तो जैसे भी आपका डिफेक्ट होता है, अगर आपको भरने का जो है मौका मिलता है तो आप लोग जो है 15 जनवरी तक भर लीजिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर लिख दिया गया है 15 तक ही जो है आप लोग को भरना है, और 15 से पहले आप लोग भर लीजिएगा, क्योंकि 15 तक ही जो है देखिए यहाँ पर इंस्टीट्यूट को भी वेरिफिकेशन करने का टाइम दिया गया है। तो अगर आपको बाद में अगर भरते हैं तो फिर आपको जो है हो सकता है वेरीफाई नहीं कर सके। तो आइए, ये तो कॉमन बात है, लेकिन अभी जो प्रॉब्लम जो चल रहा है फॉर्म भरने में, तो देखिए सबसे जो मेजर प्रॉब्लम है जो कोई भी जो है डॉक्यूमेंट जो है सॉरी कोई भी जो है अभी जो है डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं ले रहा है। तो अगर आप लोग को वेट करना, अगर 25 दिसंबर तक कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं लेता है तब मान के चलिए कि कोई भी जो है फॉर्म में अपडेट नहीं आएगा, तब सभी बच्चे का डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं लेगा तो सभी को जो है वेरीफाई कर दिया जाएगा। अगर 25 तक जो है कोई भी फॉर्म में अपडेट आता है जो कि डॉक्यूमेंट अपलोड करने का वहां पर सेक्शन बना दिया जाता है, तो उस स्थिति में जो पहले बच्चे फाइनल सबमिट कर देंगे उनको जो है फॉर्म वेरीफाई नहीं किया जाएगा और डिफेक्ट में डाल दिया जाएगा, क्योंकि पिछले साल बहुत सारे बच्चे को डिफेक्ट हुआ है। तो ये हमें बहुत ही ख़राब लगता है, क्योंकि ये गलती तो उन लोग का है जो कि फॉर्म को मॉडिफाइड इस प्रकार से करते हैं और बाद में जो है अपडेट करते हैं। तो फिर भी हम आपको जो है जो पिछला गलती किए हैं बच्चे वो नहीं चाहते हैं कि आप लोग करिए। तो 25 तक आप लोग को इंतज़ार करना है, उसके बाद आपको जो है फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देना है। और कुछ जो है प्रॉब्लम जो कुछ कुछ बच्चे का है, जैसे कि एक बच्चे जो है आज बोल रहे थे कि सर हम जो है फाइनल सबमिट कर दिए हैं, लेकिन जो है मेरा स्कूल पर जो है नहीं गया है और स्कूल वाले बोल रहे हैं कि मेरा साइट पर नहीं आया। तो देखिए ये दो स्थिति हो सकता है, या फिर आप स्कूल जो है स्कूल या इंस्टीट्यूट जो भी आपका है वो आप लोग गलत भर दिए होंगे, दूसरा स्कूल आप लोग सेलेक्ट कर लिए होंगे, एड्रेस वगैरह आप लोग मिलाइएगा। अगर दूसरा स्कूल या फिर जो है किसी किसी का सेम स्कूल रहता है और एड्रेस चेंज रहता है, तो उस स्थिति में जो है आपको दूसरा स्कूल के आईडी पर चला जाता है। तो उस स्थिति में जो है आपका स्कूल के आईडी पर नहीं जाएगा, जो भी अभी आप स्कूल डालेंगे उसी की आईडी पर चल जाएगा। तो इस स्थिति में और जो है अगला स्कूल अगर आपको जो है फॉर्म को बैक करता है तो उस स्थिति में जो है आप लोग फिर से जो है स्कूल चेंज करके भर पाएंगे। तो आपको जो है मिलाना है कि आप सही से स्कूल भरे हैं या नहीं। अगर आप सही से भरे हैं तब आपका जो है स्कूल का केवाईसी का बात आता है, तब आपका जो है केवाईसी स्कूल नहीं अपडेट किया होगा, क्योंकि जो है स्कूल को जो है केवाईसी सालों साल यानी हर एक साल जो है अपडेट करने को जो है कहा जाता है। तो आपका अगर स्कूल का केवाईसी नहीं अपडेट रहेगा उस स्थिति में जो है आपका तो यहाँ पर शो होगा, आप जब स्टेटस देखिएगा तो जो है आपका फॉर्म शो करेगा कि your application is on institute level verification, इस प्रकार से जो है आपका शो होता है। अगर इस प्रकार से शो नहीं होता है तब जानिए कि आपका फॉर्म कंप्लीट हुआ ही नहीं। अगर ऐसा शो हो रहा है तो आपका जो है स्कूल पर जो है मिला लेना, सही से स्कूल भरे कि नहीं। अगर आपका स्कूल सही है तो आपका जो है सारांश फिर जो है दोष जाता है कि आपका स्कूल का केवाईसी कंप्लीट नहीं है या फिर अपडेट नहीं है।
एक बच्चे का और जो है अभी जो है कुछ देर पहले जो है कमेंट आया था, तो वे बच्चे बोल रहे थे कि सर हम जो है रजिस्ट्रेशन अक्टूबर में ही कर दिए थे, तो ऐसे में जो है फ्रेश एप्लीकेशन फॉर्म मेरा जो है भरा नहीं रहा है। तो इस स्थिति में जो है आपको जो है नहीं करना चाहिए अक्टूबर में, क्योंकि आपका जो है लगभग अगर मैं सही हूँ तो 19 नवंबर से आपका जो है फॉर्म भरने का डेट आया था, तो आपको पहले नहीं करना चाहिए। अगर आप लोग कर लिए हैं फिर भी भराना चाहिए, क्योंकि रजिस्ट्रेशन से मतलब नहीं है। तो अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज करिएगा, यूट्यूब पर कमेंट मत करिएगा, क्योंकि जो है और भी लोग जो है आपका गलत उपयोग कर सकते हैं। तो आप हमें इंस्टाग्राम पर ही जो भी आईडी और पासवर्ड देते हैं तो हम उसी पर मंगवाते हैं, तो आप हमें भेज दीजिएगा, एक बार हम चेक कर लेंगे, अपना सारा डिटेल आप लोग सेंड कर दीजिएगा। और कुछ बच्चे का जो है यह भी जो है प्रॉब्लम है कि बच्चे बोल रहे हैं कि सर स्कीम ही शो नहीं हो रहा है, अगर हम जब फॉर्म भरने जाते हैं तो मेरे में स्कीम ही शो नहीं हो रहा है। तो इस स्थिति में जो है आपका स्कूल का यहाँ पर जो है केवाईसी का ही बात आता है, क्योंकि अगर nsp पर आप लोग जब कॉल करेंगे तो आपको यही बोलेगा, हेल्पलाइन में अगर आप बात करेंगे तो आपसे यही बोला जाएगा कि जो है स्कीम शो नहीं हो रहा है, आपने स्कूल का जो है केवाईसी अपडेट करवाइए। तो जो है हर एक साल होता है, तो कुछ स्कूल जो है।
अपना KYC update नहीं करते तो उस स्थिति में जो है आपको स्कीम शो नहीं होगा, क्योंकि ये PM Yasasvi scholarship एक न्यू स्कीम है, ये पिछले साल से ही चल रहा है। तो जो है आपको ये करवाना होगा जो है अपना स्कूल को KYC update. तो देखिए KYC update में होता क्या है ना कि स्कूल को जो है आपको ये सब जो PM Yasasvi scholarship ये सब जो है स्कीम को सेलेक्ट किया जाता है, तभी आप जब फॉर्म भरेंगे ना तो आपको जो है आप स्कूल का अपना नाम डालेंगे, उसके बाद जो है ये स्कीम शो होगा। अगर आपका स्कूल का KYC नहीं अपडेट रहेगा, और अपडेट करने का मतलब ही होता है कि आपका स्कूल जो है ये KYC को महत्व देता है या फिर ये KYC से जुड़े हुए है, सॉरी KYC हम बोल रहे हैं, आपका स्कूल जो है इस स्कीम से जुड़े हुए है और इस स्कीम वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उस स्कूल में जितने भी हैं वे जो है फॉर्म को भर सके। तो KYC जो है मेन मैटर होता है अगर आपका स्कीम शो नहीं हो रहा है। और कुछ का जो है ऐसा है कि सर मेरा स्कूल ही शो नहीं हो रहा है, तो आपको जो है पहले ही स्कूल चेक करना चाहिए था। जो yet.nta का जो वेबसाइट था हम बताए भी थे बहुत पहले, अगर आप नए हैं तो नहीं समझ पा रहे होंगे, फिर भी अगर आप पुराना वीडियो देखेंगे या फिर आप इतना बोल रहे हैं तो आप लोग समझिएगा। वहाँ भी अभी भी आप लोग जो है अपना स्कूल चेक कर सकते हैं, बहुत सारे वीडियो हम बनाए भी हैं स्कूल कैसे चेक करना है। तो जो है मोटा मोटी यही जो है प्रॉब्लम आ रहा है। तो हम आपको जो है 25 तक रोकेंगे, जो भी बच्चे रुकना चाहते हैं तो रुकिए, वरना आप लोग फाइनल सबमिट करना चाहते हैं तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है बच्चों। अगर बाद में अपडेट आता है तो प्रॉब्लम हो सकती है, अगर नहीं आया तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर सबका डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं लेगा तो आपका जो है सभी बच्चे का जो है फॉर्म वेरीफाई किया जाएगा। और अभी बात आता है कि सर SNO का नंबर, तो अभी भी जो है कोई भी आपका स्टेट में SNO नहीं नियुक्त किया गया है PM Yasasvi scholarship के लिए। तो ये जो है बहुत ही दुर्भाग्य की बात है कि फॉर्म जो है लगभग अब लास्ट स्थिति में है और वेरीफाई करने का स्थिति में है, क्योंकि अब जनवरी से तो फॉर्म जो है वेरीफाई होगा, अभी भी ये जो है SNO नहीं जो है नियुक्त किया गया है। अब बात आता है कि सर अभी तक क्या गाइडलाइन कोई आया है, तो देखिए एक वही बात होता है कि वो जो है बीमारी है फीवर का और यहाँ जख्म का दवाई चल रहा है या फिर दूसरा बीमारी का इलाज चल रहा है, यानी बीमारी कुछ है इलाज कुछ चल रहा है। अगर आप लोग गाइडलाइन पर जो है यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए हम मेरे में डाउनलोड है तो हम अगेन नहीं करते, हम आपको दिखा देते हैं वो कौन सा जो है यहाँ पर जारी किया गया है गाइडलाइन। ये आपका जो है ये जो है गाइडलाइन में जो है एक नोटिस दे दिया गया है जो कि यहाँ पर आप लोग पढ़ के समझ सकते हैं और हम आपको वीडियो में बताए भी हैं। वैसे इस पर हम एक और डिटेल वीडियो बनाएंगे जो कि ये IIT जो स्टूडेंट या फिर NIT वाले हैं या फिर और भी बहुत सारे इसमें कॉलेज जोड़ा गया है, तो हम आपको इस वीडियो इस पर जो है बहुत ही डिटेल में वीडियो बनाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देखिए ना, बियॉन्ड क्लास 12th दे रहा है। आप लोग बच्चे हैं या फिर आप लोग 12th वाले होंगे या फिर 11th वाले होंगे या फिर आप 10th वाले होंगे या फिर आप 9th वाले। अगर आप नए होंगे तो 9th वाले होंगे, अगर आप नए होंगे तो 11th वाले होंगे, अगर आप रिन्यूअल वाले हैं तो 10th हैं या फिर आप 12th होंगे। लेकिन यहाँ पर बियॉन्ड यहाँ पर दिखा रहा है 12th। तो ये जो है वो ये ऊपर का स्टूडेंट का है जो कि IT वगैरह में वो जो पढ़ रहे हैं तो उनके लिए ये स्कीम है। तो आप लोग भी अगर आगे IT करते हैं, यानी कि IIT college जाते हैं, फिर NIT जाते हैं, तो आपको जो है कोई भी कॉलेज में पैसा नहीं लगेगा। इस पर हम डिटेल में वीडियो बनाएंगे, तो आप मेरे चैनल से जुड़े रहिएगा, निश्चित ही आपको फ़ायदा मिलेगा। तो अगर आपको फिर भी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करिए, उस पर भी उसको जो है जो कुछ उसका समाधान है हम आपको बताएंगे ही। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप लोग लाइक कर लेंगे। जो भी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब आप लोग करके रखिएगा तो आपको निश्चित ही मेरे चैनल से फ़ायदा ही होगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।